पहली बात यह है कि आप बीमार मत पढ़ो तो क्या करें? आयुरवेद में अश्टांग इरदयम में सूत्र है कि आयुरवेद अश्टांग इरदयम कहता है बीमार नई पढ़ने के लिए तीन बातें ध्यान रखो वात, पित और कफ इनको संतुलित रखो बस बीमारी को पड़िए वाद, पित और कफ आपको मालूम है वाद, पित, कफ के तीन दोश है जो आपके बीमारी का कारण है ये बीमार कब बनाते हैं किसी व्यक्ति को जब वाद, पित, कफ में संतुलन टूट जाता है असंतुलन आ जाता है वात बहुत बढ़ गया पित बहुत घड़ गया कफ बहुत बढ़ गया वात बहुत घड़ गया तब ही बीमारी आएगी जो वात पित कफ संतुलित है समान है तो बीमारी आने की कोई संभावना नहीं ये आयुवेत का मूल रहस से है अब आप वात पित कफ को ठीक कैसे रख सकते हैं इसके लिए छोड़ी छोड़ी बातें बताता हूं सब माता हैं जरूर इसको ध्यान से सुनें क्योंकि यह आपके बहुत काम की वैसे तो सब के काम थे वाद को संतुलित रखना है अगर जिन्दगी भर तो शुद्ध तेल खाओ यह पहली वाद शुद्ध तेल खाओ अब आपके मुन में तुरंट सवाल आएगा क्या हम तेल शुद्ध नहीं खा रहे हैं हाँ आपका तेल शुद्ध नहीं है जिन जिन को घर में वाद की बीमारी है समझ लो तेल किसी का शुद्ध नहीं है आप बोलेंगे जी हम तो बजार से लाए है Double Refined, Triple Refined ये Double Refined, Triple Refined माने यह है तेल लेई आपको मालूम है ये Double Refined, Triple Refined चेक्कर क्या है तेल जो होता है ना जो तेल मिल से नकला जाता है जैसे तिल जैसे सरसों जैसे नारियल जैसे मुंफली आपने दे दी किसी तेल विल वाले को उसमें पीस के तेल निकाल दिया ये है शुद्ध तेल ये खाओ तो फिर बाकी तेल क्या है बाकी में सब है मिलावट वो मिलावट पता है क्या है तेल को जब रिफाइन करते हैं तो तेल की चिकनाई निकालते हैं और जब तेल की चिकनाई निकल जाती है तो तेल पानी हो जाता है और तेल की जब एक बार चिकनाई निकाली जाती है तो उसको करते हैं रिफाइनिंग ओफ ओईल जब दो बार चिकनाई निकालते हैं तो डबल रिफाइनिग और तीन बार निकाल लिया तो ट्रिपल रिफाइनिग तो बचा क्या उसमें पानी है वो तो आप चिकनाई से गवराने लगे आज कर और डॉक्टरों ने डरा दिया कॉलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा जी चिकनाई मत खाना मैं आपको जो कहने आया हूँ है कि चिकनाई खाना देख के खाना कौन सी खाने लाइक है कौन सी खाने लाइक नहीं है चिकनाई दुनिया में दो तरह की है एक अच्छी और एक बुरी बुरी चिकनाई कभी मत खाओ और अच्छी चिकनाई जरूर खाओ जो अच्छी चिकनाई होती है वो शरीर में बढ़ाती है High Density Lipoprotein HDL ये अच्छी चिकनाई और जो बुरी चिकनाई है वो बढ़ाती है LDL Low Density Lipoprotein तो वो चिकनाई कभी मत खाओ जिससे LDL बढ़े वो खतरनाक है और वो चिकनाई जरूर खाओ जिससे HDL बढ़े क्योंकि उसकी जरूरत है ये जो अच्छी चिकनाई आप में ही खाओगे तो क्या होगा वो भी बतादा आपका शरीर चूसे हुए आम के जैसा हो जाए आम चूसने के बाद कैसा दिखता है ऐसा हो जाएगा शिकनाई तो खाओ नहीं तो शरीर की चमक चली जाएगे ये जो चहरा चमकता है ना हमारा ये चिकनाई के कारण अगर चिकनाई नहीं है शरीर में तो पिल पिला हो जाएगा देखने में अच्छा ही नहीं लगे तो चिकनाई तो खाओ अच्छी वाली अब आप पूछो जी अच्छी चिकनाई कहा मिलती है अच्छी चिकनाई मिलती है शुद्ध तेल में शुद्ध तेल मैंने बता दिया नारियल, सरसों, तिल, मुंफली उसको मिल में डाला, मशीन में सीधे तेल लिकला कुछ मिलाया नहीं, कुछ किया नहीं वो तेल शुद्ध, वो खाओ जिन्दगी वर खाओ, कोई तकलिफ नहीं आने वरे क्योंकि शुद्ध तेल से HDL बढ़ता है और वो हमें चाहिए अशुद्ध तेल मत खाओ अब अशुद्ध तेल कौन सा? रिफाइन तेल, डबल रिफाइन तेल, ट्रिपल रिफाइन तेल, डालडा सबसे खतरना का शुद्ध तेल है डालडा वेजिटेबल आइल, तो वेजिटेबल आइल मत खाओ, रिफाइन तेल मत खाओ, डालडा मगरा मत खाओ ये तेल से जिंदगी भर बचो शुद तेल खाओ किसका खाएं? जो आपकी तासीर को सूट करें उसका खाओ किसी को लगता नारियल का तेल अच्छा तो नारियल का खाओ, तिल का किसी को सूट करें तिल का खाओ, मुनफली का खाओ, वैसे आप जहां रहते हो, यहां के लिए नारियल तेली अच्छा है जब आप राजिस्थान जाओगे तो वहां के लिए सरसों का तेल अच्छा जब आप जम्मु कश्मीर जाओगे वहां के लिए तिल का तेल बहुत अच्छा पहार में रहें तो तिलका तेल, मैदान में रहें तो सरसोहधी का तेल और समुद्र के किनारे रहें तो नारे रहें तो शुद्ध खाओ कभी तकलीफ में आए और जिन्दी में वाद का कभी कोई रोग नहीं आएगा शुद्ध तेल की इतनी ताकत है और वार्द के असी रोग हैं, असी शरीम में, घुटों का दर्द, कमर का दर्द, गंदे का दर्द, जोडों का दर्द, ऐसे असी रोग हैं, ये सब रोगों से बच जाओगे, शुद्ध तेल का, अब कहा से आएगा, मदुरही में ढूडो, कोई तेल मिल है चा, नहीं है तो लगा लो, बहुत सस्ते में मशीन आती है आजकर, जो गुजिरात वाले भाईब है न, राज कोट में मैंने देखा, शुद्ध तेल लिकाले की मशीन पचास हजार एक है, और वो इतनी छोटी है, कि 10 फिट लंबा कमरा, 10 फिट चोड़ा कमरा उपने में लग जाती है, और स सब तरह के तेले की मशीन से निकलाते हैं, नारियल का भी निकलता है, सरसों का भी निकलता है, तेल का भी निकलता है, मुंफली का भी उसी मशीन से निकलता है, तो पचास जार के मशीन का ओडर दे दो यहां लग लालो, क्या मुश्किल है, अपनी अपनी नारियल लेके जा जाओ तेल निकलवा के लाओ, मूँ खली लेके जाओ तेल निकलवा के लाओ, और या तो कोई पुरानी तेल मिल होगी, ढूड़ लो, उसे जिंदा कर दो, बंद हो गई होगी, फिर वापस चालू कर, और नहीं तो मेरी बात मानो, एक लकडी का कोलू बन वालो, बड़ाई य जिंदगी में कभी भी बात का रोग नहीं आए, और नहीं तो तयार रहो, असी रोग आएंगे, और सारी कमाई आपके जिंदगी की इन रोगों में ही चली जाए, तो आप तैय कर लो, क्या करना, मैंने तो बता दिया, भया शुदू तेल खाओ, एक मशीन लगवाओ, नही कर देश का तैल निकालोगे उसको, अब मैरे दो बहुत तेल वालों को देखा, वो ठोकट में तेल निकालते हैं, पैसे भी नहीं ले, मैं पूझा भाई, तुम्हारा खर्च कैसे निकलता है, वो कहते हैं, जो तेल निकालते हैं ना, उसमें तेल दो दे देते, खली रख ल झाल झाल